हेलो गाइज वेलकम बाक टू माई चैनल आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे एक RTI के बारे में ये RTI मैंने फाइल की है DDA के लिए जिसमें मैंने उनसे पूछा है कि कितनी नंबर ओफ एप्लिकेशन्स रिसीफ होई है जो की रिकुट्मेंट आये था 2-2023 में चाहे वो न कि क्या कहता है अनफिशल डाटा की कितनी नंबर ओफ एप्लिकेशन्स रिसीफ होई है तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि कौन कौन से सवाल पूछे गए हैं मेरे द्वारा RTI में DDA से अब सबसे पहले देखिए मैंने दो कोशन पूट अप किये हैं DDA में अराउ अब हम यह जान लेते हैं कि वो नाइन पूष्ट कौन कौन सी हैं यह देखिए रिगाप अपना इडवर्टाइजमेंट में देख पा रहे होंगे कि तो गाइस ये हैं इतनी number of post जिनका मैंने डी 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 ए से जानने की कोशिश की है कि RTI में कि कितनी number of applications आई है category wise हर एक post के लिए अब इसका RTI max to max 10 से 15 दिन के अंदर आ जाएगा और जैसे ही answer आएगा मैं आपसे video बना के share कर दूँगा जिससे आपको authentic information मिल पाए about number of application receive for each post in each category for the recruitment which is undergoing for DDA department अब एक और चीज़ है कि unofficially अगर कहें तो around 7-8 लाग जी हाँ 7-8 लाग total number of applications received हुई है in DDA ये मेरे कुछ-कुछ sources हैं जिनके द्वारा मेरे को जानकारी मिली है जिसमें 7-8 लाग around total number of applications received हुई है DDA में अब वो कितनी कौन सी post के लिए हुई है वो मेरे को RTI में officially पता चल जाएगा और जैसे ही मिलता है मैं आप से share कर दूँगा तो guys तब तक आपको क्या करना है आपको इस वीडियो को like करना है और चैनल को subscribe जरू कर लेना जिससे मैं regular updates दे पाऊं इस post के regarding आपको regular basis पे ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो अगर आपको वीडियो informative लगाओ तो please like कर देना subscribe जरू कर लेना और share करना आपने दोस्तों में जो इस post के लिए त्यारी कर रहे हैं ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो thank you for watching